तो गाइस इस क्वेश्चन में हम लोगों को करंट कंपेयर करना है तीनों तीनों ही सर्किट में, और तीनों सर्किट में क्या-क्या चेंजेस हैं वो आप देख रहे हो कि सिर्फ और सिर्फ क्या चेंज है, रिलेटिव पोजीशन चेंज है सारे कंपोनेंट्स की। अमीटर कहीं, अ, बहुत बाद में है, किसी में, अ, अमीटर बीच में है, ठीक है, और रेजिस्टेंस किनारे है। खैर जो भी सिचुएशन है इसमें सिर्फ और सिर्फ आपका क्या कॉन्फ़िगरेशन चेंज है, जो रिलेटिव पोजीशंस है वो सिर्फ चेंज है। हमने मान लिया कि सेल से करंट I one चल रहा है पहले वाले, अ, सर्किट डायग्राम में, और दूसरे सर्किट में आई टू करंट चल रहा है, और तीसरे सर्किट में क्या करंट चल रहा है, I three चल रहा है पॉजिटिव टर्मिनल से। अब गाइस करंट या जो भी चार्ज होगा वो हमेशा बैटरी से चलेगा, ठीक है, जो चार्ज है वो बैटरी से चलेगा, अमीटर के थ्रू होके जाएगा। अब अमीटर रेजिस्टेंस से पहले है या रेजिस्टेंस के बाद में है, इससे कोई फ़र्क तो पड़ता नहीं है। जितना चार्ज सेल से चलेगा उतना ही अमीटर के थ्रू होके जाएगा और अमीटर उसी की रीडिंग देगा, चाहे वो कहीं भी रखा हो सर्किट में, या रेजिस्टेंस के बाद हो, रेजिस्टेंस के पहले हो, सेल के सेल और रेजिस्टेंस के बीच में हो, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। That means यहाँ पे अगर हम करंट I one की बात करें और करंट I to की बात करें, करंट I three की बात करें, तीनों ही अगर हम लोग निकालें तो जो भी सेल का ई एम एफ हमने एज्यूम कर लिया, सपोज हर जगह जो ई एम एफ है वो वी है, ठीक है, तो जो ई एम एफ है आपका वो वी है तीनों में, इसका मतलब ई एम एफ तो तीनों के लिए सेम है, तो आर भी सेम है, आर इक्वलेंट हम कह सकते हैं तीनों सर्किट में सेम है, तो सारे सर्किट में V by are का करंट चलेगा। इसका मतलब क्या हुआ कि इन तीनों सिचुएशंस में I one, I to और I three क्या होंगे, इक्वल होंगे। तो हम कौन सा ऑप्शन सेलेक्ट करेंगे या ऑप्ट करेंगे, जाहिर सी बात है डी ऑप्शन हम ऑप्ट करेंगे, the same in all the cases. Thank you guys.